आज हम लोग एप्लीकेशन ऑफ द Trigonometry पढ़ेंगे। class 10 chapter 9 कि इसका यूज कहाँ कहाँ हो सकता है। देखिए, जब भी हम कोई थीटा निकालते हैं, जैसे हमने कहा tan थीटा, तो tan थीटा होता है परपेंडिकुलर अपॉन बेस। अगर परपेंडिकुलर अपॉन बेस है तो हमें अगर थीटा, हमारे पास तीन चीजें आ गई ना, जैसा सोचो कि हमने लिखा tan theta equal to perpendicular upon base, तो हमारे पास परपेंडिकुलर है, बेस है और थीटा है, यानी एंगल है और दो साइडें हैं। तो इनमें से अगर कोई दो चीजें हमें पता हो ना, तो तीसरी चीज हम निकाल सकते हैं आसानी से। बस इसी चीज को हम यूज करते हैं और आ, मतलब बड़ी बड़ी बिल्डिंगें नापना, या नदी के उधर कोई चीज़ है तो हमें नदी की लंबाई नापना, अगर हाइट में कोई चीज़ है, एंगल हमें पता हो गया और हाइट पता हो गई तो हम नदी की चौड़ाई नाप सकते हैं। तो इन सब का हम लोग इस चैप्टर में यूज़ करेंगे। तो हम लोग क्वेश्चन पे आते हैं डायरेक्ट और हम लोग क्वेश्चन करने का प्रयास करते हैं एक एक करके। तो क्वेश्चन नंबर वन हम मैं सबसे पहले पढ़ूंगा, फिर आपको धीरे धीरे पता चलने लगेगा कि इस चैप्टर को क्यों पढ़ा जाता है, साइन थीटा, कास थीटा और ये Trigonometry पढ़ने की क्या जरूरत पड़ गई हमको आखिर। सबसे पहले तो आप क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ेंगे, क्वेश्चन को अपने दिमाग में इमेजिन करेंगे, मतलब क्या क्या रहा होगा, फिर एक फिगर बनाएंगे, फिगर के बारे में आपको पूरा प्रॉपर लिखना पड़ेगा, लिखने के बाद क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन सॉल्व करना बहुत आसान होगा। क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए मैं आपको सारे क्वेश्चन सॉल्व करके दिखाऊंगा ही एक एक करके। तो क्वेश्चन नंबर हम एक पे चलते हैं। देखो कहानी कुछ ऐसी है, क्वेश्चन को समझना समझना अगर आपको सही से समझ में आ गया ना, फिर क्वेश्चन आपसे लग ही जाएगा। एक कोई सर्कस है, सर्कस का आर्टिस्ट है, वो क्या कर रहा है, वो पहले तो एक पोल है कहीं पर, ये ग्राउंड हो गया, सपोज करिए ये ग्राउंड है। हम हर एक क्वेश्चन को एक फिगर में ही बनाएंगे तभी हम क्वेश्चन सॉल्व कर पाएंगे। ये मान लिया हमारे पास कोई ग्राउंड है, ग्राउंड पर एक पोल लगा है, मान लिया हमने इस पोल का नाम पी क्यू है और क्यू आर हमारा ग्राउंड है, और यहाँ से आर से एक रस्सी रोप जो ऐड कर दी गई है इसके वर्टेक्स से, एक रस्सी हमने यहाँ पर एक मतलब हमने एक बांध दी। ये रस्सी इस ग्राउंड से 30 डिग्री का एंगल बना रही है, ये क्वेश्चन वाले ने हमें बता दिया। इस पे कोई चढ़ रहा है, हाइट ऑफ द पोल यानी पी क्यू आपसे पूछा है। भाई लैंग्वेज आपको थोड़ा लिखना पड़ेगा, क्या लिखोगे, जैसे आप लिखोगे P Q is a pole, P R is a rope और that is tied from the ground at the angle 30 degree. ये सब पूरा आपको यहाँ पे लिखना है। हिंदी वाले बच्चे भी लिखेंगे कि पी क्यू एक खंबा है जिसमें पी आर एक रस्सी है जो कि ग्राउंड से यानी ज़मीन से 30 डिग्री का एंगल बनाती है। ये सब यहाँ पर लिखना है। जो मैंने फिगर में बनाया है वो सारी चीज़ें यहाँ पर आपको लिखनी पड़ेंगी। अब क्वेश्चन कैसे करेंगे, क्वेश्चन करेंगे इस फिगर को ध्यान से देखेंगे और ध्यान से देखने के बाद इसकी लंबाई दी हुई है। अगर रस्सी की लंबाई क्वेश्चन वाले ने आपको 20 मीटर दे दी, ये कितनी है, रस्सी की लंबाई 20 मीटर है। अब सोचो आपको क्या दे दिया, पी आर दे दिया सर, पी आर कितनी है 20 मीटर। क्या पूछा, पी क्यू पूछा है, पी क्यू माने खंभे की ऊंचाई पूछी है, ये हमें नहीं पता है।
अब जरा सोचो, ये एंगल के साथ ये क्या हुआ, लंब हुआ, परपेंडिकुलर। ये 90 डिग्री इसके सामने क्या हुआ, हाइपोटेनियस हुई हो गई 20 मीटर। इसके सामने का परपेंडिकुलर पूछ लिया, हाइपोटेनियस पता है। हाइपोटेनियस और परपेंडिकुलर यानी कि कर्ण और लंब में क्या रिलेशन होती है, तो साइन की रिलेशन होती है। हमें ये पता है कि sine theta equal to perpendicular upon hypotenuse होता है। अगर ये हो गया तो इस फिगर के अकॉर्डिंग सारी वैल्यू डालते हैं और देखते हैं। तो इस फिगर के अकॉर्डिंग हमारा साइन थीटा की जगह 30 डिग्री, क्योंकि एंगल 30 दिया हुआ है, परपेंडिकुलर कितना है, पी क्यू है, हाइपोटेनियस कितनी है, हाइपोटेनियस पी आर है, पी आर की वैल्यू हमें पता है, तो पी क्यू तो पी क्यू रहा, पी आर की वैल्यू हमने 20 डाल दी, साइन 30 की वैल्यू हमें पता होती है वन अपॉइंट टू होती है, तो क्या मैं 20 उधर भेज दूं, 2 इधर भेज दूं, 2 उधर ही रहने दो ना, 20 इधर भेज दूं, तो 20 अपॉन टू इक्वल टू क्या आ गया, पी क्यू आ गया, और ये कैंसिल कर दिया आपने, 10 आ गया, तो पी क्यू कितना आ गया, पी क्यू आ गया 10 मीटर। पी क्यू क्या था, P Q height of the pole है, खंबे की ऊंचाई है, तो हमें लास्ट में क्या लिख देना है कि height of the, height of the pole कितनी आ गई, 10 मीटर। काम हो गया। मेन काम तो आपका ट्रायंगल बनने के बाद इतना ही है, लेकिन हमें करना क्या होता है, हमें क्वेश्चन पढ़ना होता है, क्वेश्चन पढ़ के हमें फिगर बनानी होती है जो कि मेन है। इस फिगर के बाद में ही हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। और क्वेश्चन नंबर 2 की बात हो रही है, मैं क्वेश्चन नंबर 2 पहले तो पढ़ता हूँ। Tree breaks due to storm and the broken part bends so that the top of the tree touches the ground, making an angle 30 degree with it. The distance between the foot of the tree to the point, uh, where the top touches the ground is 8 meter. Find the height of the tree. Question समझाता हूं आपको कि एक पेड़ है, एक पेड़ पहले यहाँ पर तक रहा होगा, ऐसे ऊपर पूरा पेड़ रहा होगा भाई, लेकिन इन्होंने क्या, एक मतलब स्टॉर्म माने तूफान कोई आया, तूफान से यह पेड़ यहाँ से ऐसे करके इधर गिर गया, मतलब टूट गया। और टूटने के बाद जब गिरा है तो वो कुछ यूं ऐसे करके इसका यहाँ पर टच करने लगा जमीन को। अच्छा, यहाँ टच करने लगा है और ये यहाँ से 30 डिग्री पर टच कर रहा है। कितने डिग्री पर? 30 डिग्री पर। और जो इसकी जड़ है ना, जड़ से इसकी ये जो यहाँ पर टच हो रही है ना, पेड़ का शिखर जो ये वाला है जो यहाँ जमीन पर टच कर रहा है, ये 8 मीटर दूरी पर टच करने आया है। कितनी दूर? 8 मीटर की दूरी पर यहाँ पर टच किया आकर के। इन्होंने पूछा है कि टूटने से पहले पेड़ की ऊंचाई बताइए। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, अक्सर पूछा जाता है। अच्छा, मैं नेमिंग कर लेता हूं इस फिगर की। हमने मान लिया कि पहले PQ एक पेड़ था जो R पॉइंट से टूट गया और जो ये Q पॉइंट है ना वो यहाँ पे टच हुआ करके, और इसको मैंने Q डैश कह दिया।
हमें क्या निकालना है हमें, अच्छा ये जितनी भी मैंने बातें बोली हैं और मैंने यहाँ पे नेमिंग करी है, ये सारी चीज़ें आपको लैंग्वेज में यहाँ पे लिखनी पड़ेंगी, नंबर आपको उस चीज़ के भी मिलेंगे। अच्छा, यहाँ पे आइए, हमने ये कहा कि जो ये जो ऊंचाई है ना, ऊंचाई हमें क्या चाहिए, हमें पेड़ की टोटल ऊंचाई चाहिए, यानी हमें पी क्यू निकालनी है। अच्छा, पी क्यू जो हमें निकालनी है, इसका मतलब हमारा P R plus R Q निकालना है, यानी पी आर भी चाहिए हमें, पी आर माने ये height चाहिए, ये height का मतलब ये जो है ना आर क्यू जो है ना, R Q, R Q dash के बराबर है, क्योंकि यही हिस्सा तो आकर के जमीन में छू गया ना, वैसे height था ये ऐसे करके छू गया, तो यहाँ पर जो आर क्यू है ना, जो मैं आर क्यू लिख रहा हूं वो आर क्यू डैश के बराबर है। अच्छा, अब हमें कुल मिला के हमें क्या चाहिए, ये height और ये height चाहिए, मतलब ये height और ये वाली अगर distance मुझे पता चल जाए तो मैं इन दोनों को जोड़ दूंगा और पूरे पेड़ की height हमें पता चल जाएगी। तो चलिए करते हैं, एक एक करके काम करते हैं। हमें अगर इस ट्रायंगल में देखें, किस ट्रायंगल में, इन ट्रायंगल पी आर और क्यू डैश में, तो ये परपेंडिकुलर हो गया, मतलब ये लंब हो गया, ये आधार हो गया और ये कर्ण हो गया, हाइपोटेनियस हो गई। अच्छा, तो इससे क्या हमें मिलेगा, हमें सबसे पहले बेस पता है और ये चाहिए, तो हमें लंब और आधार, यानी आधार पता है और लंब चाहिए, यानी बेस और परपेंडिकुलर की रिलेशन कौन सा रेशियो होता है, तो ये होता है टेन थीटा। क्या होता है, टेन थीटा। टेन थीटा में क्या होता है, ये होता है परपेंडिकुलर अपॉन बेस। क्या होता है, परपेंडिकुलर कितना है यहाँ पर, पी आर, बेस कितना है यहाँ पर, पी क्यू डैश। अच्छा, सारी वैल्यू पुट करते हैं तो टेन ये 30 डिग्री हो जाएगा, टेन 30 डिग्री। पी आर हमें पता है, नहीं पता है तो पी आर को पी आर ही रहने दो, लेकिन पी क्यू डैश कितना है, वो 8 है, लिख दो। लिखने के बाद टेन 30 डिग्री की वैल्यू आपको पता होनी चाहिए, ये होती है one upon root three, one upon under root three, और 8 भी तो इधर आएगा मल्टीप्लाई में, तो 8 इधर आ गया। यहाँ क्या बचा, पी आर बचा। अच्छा, पी आर कितना हो गया, एट अपॉन रूट थ्री हो गया ना, पी आर कितना हो गया, ये हो गया एट अपॉन रूट थ्री। ध्यान दीजिए नीचे का रूट हम नहीं चाहते हैं कि नीचे हो क्योंकि ये प्रॉब्लम करेगा, इसलिए मैं अंडर रूट थ्री से मल्टीप्लाई और अंडर रूट थ्री से डिवाइड कर दूंगा। इससे क्या होगा, ऊपर हो गया eight under root three upon में भी थ्री, ये हमारा क्या आ गया, ये हमारा पी आर आ गया। पी आर माने ये वाली distance आ गई। अब हमें क्या चाहिए, आर क्यू डैश चाहिए। आर क्यू डैश माने हमारे पास ऐसी कौन सी रिलेशन है जो ये मतलब ये वाली हाइपोटेनियस और बेस की होती हो, तो ये होती है कॉस थीटा। कॉस थीटा क्या होता है, बेस अपॉन हाइपोटेनियस लिखते हैं। फिर इसी ट्रायंगल में, इन ट्रायंगल कौन सा, पी आर क्यू डैश में, पी आर क्यू डैश में। अच्छा, पी आर क्यू डैश में हमारे पास क्या होगा, कॉस थीटा अगर मैं लेता हूं तो कॉस थीटा क्या होता है, बेस यानी P Q dash, P Q dash upon R Q dash, R Q dash. अच्छा कॉस थीटा, थीटा की जगह आप कितना लिखोगे, 30 डिग्री, तो cos 30 degree equal to P Q dash, P Q dash माने 8 है, R Q dash, R Q dash आपको पता ही नहीं, ऐसे लिख दो। कॉस 30 कितना होता है, अंडर रूट थ्री अपॉन टू होता है, under root three upon two equal to ये क्या हुआ, eight upon R Q dash, Q dash इधर लाओ, बाकी सब चीजें उधर, तो आर क्यू डैश इधर लाए तो ये चला गया एट इंटू टू और नीचे कौन, नीचे under root three, under root three से मल्टीप्लाई डिवाइड कर देंगे, आपको पता है अंडर रूट नीचे नहीं रखा जाता, इसलिए ऊपर हो जाएगा आठ दूनी सोलह, sixteen under root three upon three. ये कितना आ गया, आर क्यू डैश आ गया। हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए पेड़ की टोटल ऊंचाई, तो पूरी हाइट ऑफ द ट्री जो होगी, हाइट ऑफ ट्री होगी वो कितनी होगी, वो आपको बता चुका हूं, वो होगी पी आर और क्यू आर। तो हम क्या लिख रहे हैं, पी आर और प्लस क्यू आर। ध्यान दीजिए पी आर कितना है, पी आर आपने कितना निकाला था, eight root three upon three, eight under root three upon three plus Q R कितना निकाला, क्यू आर नहीं निकाला आप तो आर क्यू डैश निकाले हो, लेकिन है तो ये क्यू आर ही के बराबर, यहाँ पे मैंने लिखा भी है R Q equal to R Q dash, यानी ये डिस्टेंस ये डिस्टेंस बराबर है। तो इसकी जगह पे मैं क्या लिखूंगा, मैं लिखूंगा ये वाली चीज कितनी है, R Q dash sixteen under root three upon three, sixteen under root three upon three, LCM आपका थ्री हो ही जाएगा, ऊपर कितना हो जाएगा, डायरेक्ट जुड़ेगा ना, डिनोमिनेटर इक्वल है तो ऊपर डायरेक्ट जुड़ेगा, तो ये कितना होगा 24 अंडर रूट थ्री, और 24 आ गया, इसका मतलब ये 3 से कट भी गया तो 8 हो गया। फाइनल आपका एट रूट थ्री पेड़ की हाइट, पेड़ की जो हाइट जो आई है वो eight under root three metre आई है। क्वेश्चन 3 है, क्वेश्चन नंबर 3 की बात हो रही है। अच्छा भाई कुछ ऐसा है क्वेश्चन, बच्चे हैं दो तरीके के, जो 5 साल के हैं और 5 साल से बड़े भी हैं। कॉन्ट्रैक्टर ये चाहती है कि एक पार्क में दो तरीके के उसको स्लाइडर जो नहीं होते जिनमें फिसला जाता है, उसमें बच्चे स्लाइड करना चाहते हैं, दो वो इंस्टॉल करना चाहती है ऐसे स्लाइडर का। ये प्लान है कि जो एक जो 5 साल से कम के बच्चे होंगे ना, उनके लिए मैं ऐसा स्लाइडर होना चाहिए जिसकी हाइट, जिसकी हाइट ये जो सीढ़ी से चढ़ा जाएगा ये वाली हाइट 1.5 मीटर होनी चाहिए और ये 30 डिग्री पर इंक्लाइंड होना चाहिए। इसका स्लोप जो है ना स्लाइडर जहां से बच्चा फिसलेगा वो 30 डिग्री पर इंक्लाइंड होना चाहिए। और साथ ही साथ वो ये कह रहे हैं कि जो 5 साल से बड़े बच्चे होंगे ना उनके लिए ये जो height है ये बढ़ा दो, इसको कर दो तीन मीटर और ये एंगल भी कर दो सिक्सटी डिग्री, ये साठ डिग्री का एंगल कर दो। ऐसा वो चाहती हैं कि ऐसे दो स्लाइडर हमें बनाने हैं। आपको height मतलब लेंथ ऑफ द स्लाइड ये वाली निकालनी है। मैं नेमिंग कर ले रहा हूं। सबसे पहले अगर मैं इसको ए बी मान लूं, ए बी सी, और इसको पी क्यू आर मान लूं तो कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अच्छा, हमें क्या चाहिए इस फिगर में? हमें चाहिए ए सी, इस फिगर में हमें चाहिए पी आर, पी आर हमें ये चाहिए। सबसे पहले इस ट्रायंगल की बात कर लेते हैं। इन ट्रायंगल में जो भी मैंने बोला है इससे पहले आप लैंग्वेज में लिखेंगे, दिखाएंगे बी ए इसकी height है, बी सी जो है ना लेंथ है, और स्लाइड जो है ना स्लाइड हो रही है ए सी की, इस जो पाँच साल से कम बच्चे हैं उनके लिए पूरा आप लैंग्वेज में लिख दीजिएगा। इसका भी मैं आपको मेन क्वेश्चन कैसे लगाना है वो बता रहा हूँ। इन ट्रायंगल, किस ट्रायंगल में? ए बी सी में आ जाओ। ए बी सी में, ए बी सी में हमें height पता है, निकालना क्या है, हाइपोटेनियस निकालनी है। अगर हाइपोटेनियस निकालनी है तो परपेंडिकुलर और हाइपोटेनियस किस में होती है? साइन में होती है। तो हमें क्या लेना चाहिए? Sine theta is equal to क्या होगा इस ट्रायंगल के अकॉर्डिंग, ये हो जाएगा A B upon A C. अच्छा, साइन थीटा कितना है? थीटा है थर्टी डिग्री, थर्टी डिग्री है, लेकिन ए बी कितनी है? ए बी ले लो वन पॉइंट फाइव, और ये सी ए कितना है, सी ए या ए सी, ये हमें निकालना है। अच्छा, ये उधर ले जाओ, इसकी वैल्यू कितनी होती है? वन अपॉइंट टू होती है। ए सी भी इधर ले आओ, सामने कौन है? वन पॉइंट फाइव है, टू भी इधर ले आओगे तो ए सी कितना आएगा? वन पॉइंट फाइव इंटू टू, तो ए सी कितनी हो जाएगी? थ्री मीटर हो जाएगी। यानी पहले झूले का जो स्लाइडर है वो तीन मीटर लंबा होगा। दूसरे की बात कर लेते हैं, किस ट्रायंगल में आ जाएं? इन ट्रायंगल कौन सा? पी क्यू आर में। पी क्यू आर, हमने यहाँ पे पी लिखा है, ये क्यू लिखा है, ध्यान रखिएगा, और ये आर लिखा है। अब इसके अकॉर्डिंग हमें क्या चाहिए? परपेंडिकुलर हमें पता है, हाइपोटेनस चाहिए, फिर साइन थीटा लगाएंगे तो यहाँ भी sine theta is equal to हो जाएगा, क्या हो जाएगा? P Q upon, P Q upon क्या? पी आर हो जाएगा। पी आर, पी आर हमें चाहिए है, देखो ना पी आर हमें चाहिए। अच्छा, ये यहाँ पे एंगल कौन सा दोगे? सिक्सटी डिग्री दोगे, साइन सिक्सटी डिग्री, क्योंकि यहाँ पे सिक्सटी है ना इसलिए। अच्छा, ये क्या पी क्यू कितना है? पी क्यू कितना है? तीन है, तो यहाँ तीन लिख दो। नीचे क्या है? पी आर है, पी आर हमें चाहिए। तो ये वैल्यू क्या होती है साइन सिक्सटी की? अंडर रूट थ्री अपॉन टू होती है। सामने कौन है? थ्री, नीचे कौन है? पी आर, ये इधर, बाकी सब इधर, तो पी आर इधर गया, पी आर उधर चला गया। यहाँ कौन है पहले से? तीन, दो भी तो आएगा, दो भी आ गया, रूट थ्री नीचे जाएगा, हाँ जाएगा। तो ये जो है ना अंडर रूट थ्री से जब इसको काटोगे तो अंडर रूट थ्री बार जाएगा, तो ये आ गया टू रूट थ्री, ये पी आर आ गया टू रूट थ्री मीटर। ये हो गया बड़े वाले स्लाइडर की स्लाइड की लेंथ। यहां से यहां तक जब कोई स्लाइड करेगा तो उसकी लेंथ कितनी आएगी? टू रूट थ्री, और ये कितनी आएगी? ये आएगी तीन मीटर। क्वेश्चन नंबर फोर पढ़ते हैं। Angle of elevation top of a tower from the point on the ground Which is 30 meter away from the foot of the tower is 30 degree, find the height of the tower. एक होता है एंगल एलिवेशन एंगल होता है मतलब जो नीचे से ऊपर की ओर देखा जा रहा है वो एंगल ऑफ एलिवेशन कहलाता है। उन्होंने कहा एक कोई ये मान लो आप यहाँ पे खड़े हो, कोई यहाँ पे खड़ा है और एक टावर को देखता है, मान लिया ये टावर है और यहाँ पे इसको देखता है, यहाँ से देखता है। अब ये जो खड़ा है ना वो इस टावर से 30 मीटर दूर है, पहली बात। दूसरे जो यहाँ से इसको टॉप को अगर कोई देख रहा है तो ये 30 डिग्री का एंगल बन रहा है। आपको हाइट ऑफ द टावर निकालना है। आपने फिगर बना ली, फिगर बनाने के बाद तुरंत नेमिंग कर लो। मान लिया ए भी एक टावर है और सी पर कोई खड़ा है, हो गया काम। अब आपको क्या चाहिए, बेस पता है, परपेंडिकुलर चाहिए। बेस और परपेंडिकुलर में रिलेशन कौन होती है, टेन होती है। तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, इन ट्रायंगल किसमें बात हो रही है, एबीसी में। एबीसी टेन थीटा क्या होगा, ए बी अपॉन बी सी होगा। थीटा की वैल्यू डाल दो टेन थर्टी डिग्री। ए बी कितना है पता नहीं है, लिख दो ए बी का ए बी। बी सी कितना है, यह थर्टी डिग्री है। अच्छा, टेन थर्टी की डिग्री की वैल्यू आपको पता होनी चाहिए, क्या होती है, वन अपॉन रूट थ्री होती है। ए बी की जगह पर ए बी, थर्टी की जगह पे थर्टी, तीस उधर भेजना है तो ए बी इक्वल टू कितना आ गया, ये आ गया तीस ऊपर आ गया, थर्टी अपॉन रूट थ्री पहले से ही है, और अंडर रूट तीन से मल्टीप्लाई करेंगे और अंडर रूट तीन से डिवाइड करेंगे। ये करते ही ऊपर हो गया थर्टी अंडर रूट थ्री, लेकिन नीचे अंडर रूट तीन अंडर रूट तीन तीन हो गया, तीन से इसको डिवाइड कर दिया, टेन हुआ। आपका फाइनली आंसर आया टेन रूट थ्री। आप चाहें तो अंडर रूट तीन की वैल्यू भी डाल दें। ये कितना, ten into one point seven three one, यानी कि सत्रह दशमलव तीन मीटर। ए बी आया, कितना आया ए बी, सत्रह दशमलव तीन। ए बी क्या था, हाइट ऑफ द टावर, क्या लिख दें, हाइट ऑफ टावर कितना आया, दस अंडर रूट तीन मीटर। अच्छा, इसी को आप ऐसे भी लिख सकते हो, ten into one point seven three one, under root तीन की वैल्यू, तो यहाँ पे इसकी मल्टीप्लाई हो जाएगी तो सेवनटीन पॉइंट थ्री वन मीटर आ जाएगा। ये हाइट ऑफ द टावर हो गई, आपका आंसर हो गया। क्वेश्चन नंबर फाइव पढ़ते हैं, आप ध्यान से पढ़ लीजिए, मैं आपको सिर्फ क्वेश्चन समझा रहा हूँ। क्वेश्चन ने ये कहा है कि एक पतंग है, काइट है, मान लिया ये कोई ग्राउंड है, ग्राउंड से 60 मीटर ऊंचाई पर एक पतंग काइट उड़ रही है। यहाँ पर इस डोर से उड़ रही है, जिस डोर से उड़ रही है उस डोर को यहाँ पर कहीं पर टेम्परेरली, टेम्परेरली कहीं पर इसको बांध दिया जाता है, जो कि 60 डिग्री का एंगल बनाता है। हमें यहाँ पे ये मालूम है कि इसकी हाइट जो है ना, ये हाइट इसकी, इसकी ये 60 मीटर है, 60 मीटर है। ये क्वेश्चन ने हमें दे दिया, ये हाइट कितनी है, 60 मीटर है। हमें इस जो डोर है ना पतंग की, इसकी लेंथ बतानी है। चलो बताते हैं, नेमिंग कर लेते हैं। मान लिया पी पर टाइट करा गया है, इसकी हाइट ये बी पर पी क्यू पे कहीं उड़ रही है और ये आर से आपने इसकी हाइट नाप ली। अच्छा, हमें क्या चाहिए अब? अब हमारे पास ट्रायंगल है। अब ट्रायंगल के अकॉर्डिंग ये क्या होता है, कर्ण होता है, हाइपोटेनियस। ये क्या होता है, लंब होता है, यानी परपेंडिकुलर। तो इसमें और इसमें कौन सी रिलेशन होती है, साइन की होती है। तो हम इस ट्रायंगल में बात कर लेंगे, इन ट्रायंगल किसमें, पी क्यू आर में जो हमारा साइन होगा ना, साइन थीटा, वो क्या होगा, क्या होगा, Q, Q R, Q R upon P Q होगा। पी क्यू यानी लंब बटे कर्ण होता है ना, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस। तो हमारा क्या हो गया, क्यू आर अपॉन ये पी क्यू हो गया। साइन थीटा, थीटा की वैल्यू डालो, थीटा की वैल्यू डालोगे तो साइन सिक्सटी डिग्री हो जाएगा। क्यू आर, क्यू आर हमारा कितना है, सिक्सटी है। पी क्यू, पी क्यू हमें पता नहीं है, इसलिए हमने पी क्यू रहने दिया। साइन सिक्सटी की वैल्यू डाली है, साइन सिक्सटी की वैल्यू क्या होती है, under root three upon two. ये सिक्सटी है, अपॉन कौन है, पी क्यू है। पी क्यू उधर लाइए, बाकी सब आइटम उधर। तो पी क्यू इक्वल टू यहाँ टू जाएगा, two into sixty upon under root three. अच्छा, और इसको अगर आप सॉल्व करोगे तो पी क्यू कितना आ जाएगा, पी क्यू एक सौ बीस बटे तीन, नहीं अंडर रूट तीन से मल्टीप्लाई और डिवाइड भी करेंगे आप, तो अंडर रूट तीन से मल्टीप्लाई करा तो ऊपर कितना हो गया, एक सौ बीस, एक सौ बीस अंडर रूट तीन, नीचे कितना हो गया, तीन हो गया। तीन से कैंसिल भी करेंगे तो सिक्सटी आएगा। तो आपका आंसर क्या आ गया, sixty under root three metre, sixty under root three metre. ये आपका क्या आ गया, उस डोर जो पतंग की डोर है उसकी लंबाई कितनी आ गई, साठ अंडर रूट तीन आ गई। यही आपका आंसर है। आपको आंसर यहाँ पर लिखना पड़ेगा, लेंथ जो है ना, लेंथ ऑफ स्ट्रिंग, स्ट्रिंग जो आई है वो कितनी आई है, सिक्सटी अंडर रूट थ्री। आपका फाइनली ये आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर पाँच तक हमारे आज हो गए हैं, क्वेश्चन नंबर पाँच ही तक रखते हैं, आगे के हम वीडियोस आगे आएंगे। चैनल को सब्सक्राइब करिए और चैनल को आगे भी शेयर करिए।